दोस्तों ये वीडियो में आज आप लोगों को ये ख़राब टॉर्च को रिपेयर करके दिखाऊंगा। ये rechargeable torch है, ये टॉर्च बिल्कुल ख़राब हो गया है। इस टॉर्च का ये चार्जर है। अब इस टॉर्च में यहाँ पर देख सकते हैं ये पावर ऑन ऑफ का बटन दिया गया है। ये स्विच को दबाने पर भी ये टॉर्च चालू नहीं हो रहा है। आप लोगों को दिखा देते हैं अभी। अभी आप लोग देख सकते हैं आगे का लाइट भी नहीं जल रहा है और ये पीछे का लाइट भी नहीं जल रहा है। तो आप लोगों को ये सारा प्रॉब्लम को रिपेयर करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। अब आप लोग देखना ये चार्जर जो है, इस चार्जर को इस टॉर्च में लगाने पर ये टॉर्च पावर ऑन होता है। अभी आप लोग देख दिखा रहते हैं आप लोगों को। इस चार्जर को मैंने ऑन कर दिया हूँ और उसके बाद इस चार्जर में देख सकते हैं यहाँ पर ये ग्रीन कलर का इंडिकेटर लाइट जल रहा है, तो ये चार्जर ऑन हो गया है। और उसके बाद इस कनेक्टर को यहाँ पर लगा देते हैं इस टॉर्च को रिचार्ज करने के लिए। अभी आप लोग देखना इस चार्जर से ये टॉर्च पावर ऑन होगा। अब मैं इस टॉर्च का स्विच को ऑन करूँगा। ये स्विच को, ये टॉर्च का ऊपर का ये बटन खो गया है, इसीलिए मैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस स्विच को ऑन करूँगा। आप लोग देख सकते हो अब ये पा, टॉर्च पावर ऑन हो गया है और ये दूसरा लाइट भी जल रहा है, पीछे का ये लाइट, ये दोनों लाइट ये चार्जर से पावर ऑन हो गया है। आप लोग देख सकते हैं ये टॉर्च, ये टॉर्च चार्जर को लगाने पर ये टॉर्च चालू हो जाता है, लेकिन ये चार्जर को यहाँ पर निकाल देने के बाद ये टॉर्च फिर से ऑफ हो जाता है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये बैटरी से पावर नहीं आ रहा है इस टॉर्च में। तो आप लोगों को इसका क्या फॉल्ट प्रॉब्लम हो सकता है इस वीडियो में आप लोगों को एक एक करके पूरा रिपेयर करके दिखाऊंगा। अभी चार्जर को खोल लेते हैं यहाँ से। अब मैं ये स्विच को फिर से आप लोगों को ऑन करके दिखाऊंगा। आप लोग देख सकते हो ये टॉर्च ऑन नहीं हो रहा है ये बैटरी से। अब इस टॉर्च को रिपेयर करने के लिए इसका ऊपर में सारा स्क्रू लगा रहते हैं। ये सारा स्क्रू को एक एक करके खोल लेते हैं। सबसे पहले ये सारा स्क्रू मैंने खोल लिया हूँ और उसके बाद ऊपर का ये प्लास्टिक की ढक्कन को खोल लेना है। आप लोग देख सकते हैं अंदर में ये लिथियम आयन का बैटरी लगा रहते हैं और एक ये सर्किट लगा रहते हैं, ये एल ई डी लाइट का सर्किट है। और उसके बाद आगे में और एक एल ई डी लाइट लगा रहते हैं। अब इस सर्किट को खोल के चेक करना होगा यहाँ पर कहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है। इस सर्किट में बहुत कंपोनेंट्स लगा रहते हैं, छोटे छोटे डायोड और आई सी लगा रहते हैं। आई सी में फॉल्ट प्रॉब्लम होने पर भी ये तो ऐसा प्रॉब्लम दिखाता है। अब मैं आप लोगों को इसको एक एक करके चेक करके दिखाऊंगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस इस सर्किट में यहाँ पर, और ये बैटरी भी ख़राब हो सकता है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये आई सी ख़राब होने पर ये तो ऐसा प्रॉब्लम दिखाता है। अब मैं मल्टीमीटर से एक एक करके चेक करूँगा आप लोगों को। अब मैं आप लोगों को मल्टीमीटर से चेक करके दिखाऊंगा। मल्टीमीटर को मैंने कंटिन्यूटी में रख दिया हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये आई सी को चेक करूँगा और ये रेजिस्टेंस को यहाँ पर देख सकते हैं ये रेजिस्टेंस ख़राब नहीं हुआ है। यहाँ पर ये छोटे वाला रेजिस्टेंस देख सकते हैं, एस एम डी रेजिस्टेंस। और उसके बाद ये दूसरे रेजिस्टेंस को चेक करेंगे। ये आई सी को चेक करके दिखा रहे थे, आप लोग देख सकते हैं ये आई सी भी वैल्यू दिखा रहा है, ये आई सी भी ख़राब नहीं हुआ है। और उसके बाद आगे की तरफ और एक रेजिस्टेंस लगा रहते हैं, इसको भी चेक करेंगे।
यहाँ पर देख सकते हैं ये ख़राब नहीं हुआ है। यहाँ पर ये डायोड और रेजिस्टेंस को मैंने चेक करके दिखा दिया आप लोगों को। यहाँ पर आई सी और डायोड रेजिस्टेंस तीनों भी ख़राब नहीं हुआ है। और उसके बाद ये बैटरी को चेक करेंगे। इस बैटरी को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को मैंने बीस वोल्ट पे सेट कर लिया हो। अब ये बैटरी को चेक करना होगा। बैटरी को सबसे पहले चेक करने के लिए यहाँ पर बैटरी का जो दो पॉजिटिव निगेटिव है यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है। आप लोग देख सकते हैं बैटरी में बिल्कुल जीरो चार्ज है। आप लोग देख सकते हैं ये बैटरी पर कोई भी वोल्टेज नहीं शो हो रहा है, ये बैटरी चार्ज नहीं है। अब मैं यहाँ पर चार्जर को लगाऊंगा। ये जो चार्जर का कनेक्टर है यहाँ पर चार्जर को लगा के बैटरी को चेक करूँगा, यहाँ पर बैटरी चार्ज लेता है या नहीं। कभी कभी ये बैटरी चार्ज नहीं होने पर यह टॉर्च बैटरी से पावर ऑन नहीं होता है। अब मैं चार्जर को यहाँ पर लगा के बैटरी की दोनों पॉजिटिव निगेटिव तार पर वोल्टेज को चेक करूँगा। अभी आप लोग देख सकते हैं ये लाइट चालू हो गया है ये चार्जर को लगाने से। अब मैं बैटरी की दोनों तरफ वोल्टेज चेक करूँगा। आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर पर वोल्टेज दिखा रहा है ये बैटरी की तरफ, तो ये बैटरी चार्ज हो रहा है। यहाँ पर आप लोगों को दिखा दिया मैंने, चार्जर को लगाने पर यह बैटरी की तरफ पॉजिटिव निगेटिव पे यहाँ पर वोल्टेज आउट हो रहा है, लेकिन यह बैटरी से यहाँ पर यह टॉर्च पावर ऑन नहीं हो रहा है, तो ये बैटरी भी ख़राब हो सकता है। अब मैं ये बैटरी का जो दो पॉजिटिव निगेटिव तार है इस दोनों तार को यहाँ से काट के एक दूसरा बैटरी यहाँ पर यूज़ करूँगा, क्योंकि ये बैटरी भी ख़राब हो सकता है। अब आप लोग देख सकते हैं मेरे पास ये दो हज़ार दो सौ एम एच का बैटरी है। इस बैटरी में बैटरी को मैं इस टॉर्च में यहाँ पर लगाऊंगा। इसको लगाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को इस बैटरी का वोल्टेज को चेक करके दिखा देते हैं। आप लोग देख सकते हैं थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट दिखा रहा है ये बैटरी। तो ये बैटरी का जो पॉजिटिव निगेटिव तार है इस दोनों तार को यहाँ से काटना होगा। ये बैटरी का दोनों तार को मैंने काट लिया हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये दोनों सेम बैटरी है, लेकिन कलर थोड़ा अलग अलग है। अब मैं इस बैटरी पर ये दोनों तार को यहाँ पर लगाऊंगा। अब आप लोग देख सकते हैं मेरे पास ये पावर बैंक है। इस पावर बैंक से मैंने इस बैटरी को बाहर निकाल रहा हूँ। अभी आप लोगों को खोल के दिखा देते हैं। अंदर देख सकते हैं यहाँ पर से लिथियम आयन बैटरी लगा रहते हैं। यहाँ से मैंने एक बैटरी को यहाँ से बाहर निकाल लिया हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये बैटरी यहाँ पर लगा था। अब इस बैटरी को मैं इस टॉर्च में यहाँ पर यूज़ करूँगा। टॉर्च का बैटरी और ये पावर बैंक का बैटरी दोनों सेम ही बैटरी है, लिथियम आयन का थ्री पॉइंट सिक्स वोल्टेज का बैटरी। अब इस बैटरी के तरफ यहाँ पर प्लस माइनस को लगाऊंगा। सबसे पहले ये टॉर्च का जो दो तार है इस दोनों तार के ऊपर में सोल्डर करना होगा रंग की मदद से। सबसे पहले मैं यहाँ पर सोल्डर कर लूँगा इस पॉजिटिव निगेटिव पर। यहाँ पर मैंने दोनों तार के ऊपर में सोल्डर कर दिया हुआ, आप लोग देख सकते हैं एक एक करके। और उसके बाद ये बैटरी का ये छोटे वाला पॉजिटिव है और ये बड़े वाला निगेटिव है। अब यहाँ पर छोटे वाले में ये लाल तार को यहाँ पर सोल्डर करना होगा आप लोगों को। ये लाल तार सोल्डर हो गया है और उसके बाद ये काले तार को यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं।
यहाँ पर भी ये तार को मैंने सोल्डर कर दिया हूँ। अब आप लोगों को इस टॉर्च को पावर ऑन करके दिखाऊंगा। अभी आप लोग देख सकते हैं ये टॉर्च फिर से पावर ऑन हो गया है। तो इस टॉर्च में ये बैटरी ही ख़राब हो गया था, इसीलिए ये टॉर्च पावर ऑन नहीं हो रहा था। अब इस बैटरी को रिप्लेस करने के बाद ये टॉर्च पावर ऑन हो गया है। और उसके बाद आप लोगों को इसको चार्ज करके भी दिखाऊंगा। अभी आप लोग देख सकते हैं इस चार्जर को यहाँ पर लगाने पर ये चार्ज ले रहा है ये टॉर्च, इसीलिए इस चार्जर में यहाँ पर रेड कलर का लाइट शो हो रहा है। फिर से चार्जर को निकालने के बाद ये लाइट ग्रीन हो गया है, फिर से ये रेड हो गया है ये लाइट का कलर। अब ये टॉर्च चार्ज भी ले रहा है और ये लाइट का पावर भी ऑन हो गया है। और ये टॉर्च में जो यहाँ पर एक पावर ऑन ऑफ का स्विच है, ये स्विच भी कभी कभी ख़राब हो जाता है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये स्विच के अंदर में कभी कभी यहाँ पर जाम हो जाता है, इसीलिए टॉर्च ये पावर ऑन नहीं होता है। तो इस प्रॉब्लम को रिपेयर करने के लिए आप लोगों को ये जो स्विच देख रहे हैं, इस स्विच के ऊपर में यहाँ पर थोड़ा ऑयल डालना है आप लोगों को। मैंने ये हेयर का ऑयल यूज़ किया हुआ। आप लोगों को यहाँ पर ऑयल को डाल के इस स्विच को यहाँ पर फिर से ऑन ऑफ करके रहना है यहाँ पर ऐसे फटाफट से। अगर आप लोगों का ये टॉर्च में ये स्विच ख़राब होने पर इस टॉर्च में ये स्विच को ऐसे रिपेयर कर सकते हो, इस यहाँ पर थोड़ा ऑयल डाल के। आप लोगों को मैंने ये स्विच को रिपेयर करना सिखा दिया हूँ। और उसके बाद इस टॉर्च में ये सारा कंपोनेंट्स को एक एक करके यहाँ पर फिट कर लेते हैं पहले जैसा। इस लाइट को यहाँ पर आगे की तरफ यहाँ पर लगा देना है और उसके बाद इसको लगा देना है और ये ग्लास को यहाँ पर लगा देते हैं। और ये बैटरी को यहाँ पर लगा देने के बाद यहाँ पर ये सर्किट को यहाँ पर लगा देना है ऐसे, और ये लाइट को भी किनारे में लगा देते हैं। अब मैं आप लोगों को फिर से एक बार चेक करके दिखाऊंगा ये टॉर्च का सारा कंपोनेंट्स फिट होने के बाद। तो आप लोग वीडियो को देखते रहना। और उसके बाद ऊपर का यह ढक्कन को लगा देना है। यह ढक्कन को यहाँ पर लगाने के बाद यहाँ पर ऊपर का जो सार स्क्रू है, ये सारा स्क्रू को यहाँ पर फटाफट से फिट कर लेते हैं एक एक करके। अब मैं आप लोगों को इस टॉर्च को फिर से एक बार चेक करके दिखाऊंगा, आप लोग वीडियो को देखते रहना। अभी आप लोग देखना ये टॉर्च फिर से पावर ऑन होगा। आप लोग देख सकते हो आगे का लाइट जल रहा है और ये पीछे का लाइट भी जल रहा है, बहुत ब्राइट हो गए। अब मैं चार्जर से इसको लगा के चेक करके दिखाऊंगा। ये चार्जर का ये कनेक्टर को यहाँ पर लगा देते हैं रिचार्ज करने के लिए। यहाँ पर एक होल है, यहाँ पर अंदर डाल दिया हो चार्जर को। आप लोग देख सकते हैं इस चार्जर का ये रेड कलर का लाइट जल रहा है, फिर से ये ग्रीन हो गया है। चार्ज लेते टाइम ये चार्जर का रेड कलर का लाइट शो होता है। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये चार्जर से भी ऑन हो गया है और ये बैटरी से भी पावर ऑन हो गया है। तो इस टॉर्च को आप लोगों को पूरा एक एक करके रिपेयर करके दिखा दिया हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।